कटकी है कि मंगलावर विदानसभा सरकिल का कोई व्यक्ति चुनाव लड़ने में सक्षम ही नहीं है चलो आज से उन्हें हम पोलिटिकल बहु के नाम से ही पुकारना शुरू करते गे राजनितिक बहु जादा थे अब हर्याना से लाइवे लोग ट्रैफिक जैम के लोग काम नहीं है वो शोग है दो दिन पूर भारतियनता पार्टी के प्रत्याशी करतार सिंग बढ़ाना ने मंगलोर में अपना रोड़ शो निकाला जिसके बाद कॉंग्रेस के प्रत्याशी काजिनी जमुदीन ने क्या का जान लेते हैं भी ट्रैफिक जैम की थी या भारी बर कम थी वो तो आप लोग तैय करेंगे आप यह बताइए कौन से गौओं के लोग ज्यादा थे अब हर्याना से लाइवे लोग ट्रैफिक जैम के लोग भीड हेलिकॉप्टर उपर गुमा कर आज तक किसी पॉलिटिकल फंक्शन में प और भारतिय इंता पार्टी ने जो अपने मंगलोर विधानसभा सरकिल के कारेकरताओं पर नेतागणों पर आविश्वास की भावना पर कट की है कि मंगलोर विधानसभा सरकिल का कोई व्यक्ति चुनाओ लड़ने में सक्षम ही नहीं है तो या तो ये बात है या भारतिय पार्टी के मंगलोर विधानसभा सरकिल कि किसी कारिकरता नेता ने टिकेट नहीं मांगा या यह बात है दो में से कौन सी बात है यह अब आप लोगों के लिए जाच का विश है लेकिन कल का रोड शो सिर्व नैशनल हाइवे पर आप अगर मुख्यमंत्री जी आएंगे तो व कि शायद जरूरत नहीं है जिनके पास कोई काम नहीं है वो शो करते हैं जो पंदरा दिन के लिए चुनाव लड़ते हैं उनके इवेंट मैनेजर्स होते हैं वो इवेंट मैनेजर्स प्लैनर्स होते हैं वो प्लैन करके देते हैं आज यह रोड शो आज यह शो हम लोग जनत लोग यहां बैठे हैं, सभी लोग अपने अपनी जगह मजबूत हैं और अपने अपनी जगह सभी लोग काम कर रहे हैं, तो हमें उस तरह के इवन्ट मैनेजमेंट की ज़रूरत नहीं है। पूरी होगें तो अगर वो बहु है चलो स दीकल बहु के नाम से ही प provinकार ना शुरू करतें गए राजनीतिक बहु के आगर अपने बहु बनने के लिए तयार है, तो पॉलिटिकल बहु राजनीतिक बहु मानलेंगे भे वोख के वोन मेनेवने सर्क्राब्रांτε ,